नमस्कार दोस्तो स्वागत वंदन वविनदन में शंबो नाइमा आपका हमारे चैनल होटी मंतर में स्वागत करता हूँ फ्रूट क्रोप की सीरीज में आज हम लेकर आ हैं एपल तो एपल पर हम उन विभिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे जो अक्सर विभिन प्रतियों के परिक्षा में पूछ लियते हैं तो हम उन्हीं इंपोर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे जिसमें सबसे पहला है किंग ओफ टेंपरेट फूट एपल को ही किंग ओफ टेंपरेट फूट कहा जाता है एपल को क्या कहा जाता है इसी को किंग ओफ टेंपरेट फूट के नाम से जाना जाता है साथ ही साथ इसको प्राइमर फूट ओफ द वर्ल्ड के नाम से भी जाना जाता है आगे बात करें तो एक आपल अडे की फ्र डॉक्टर अवे मतलब अगर एक अपल हम डेली खाएंगे था में डॉक्टर के पास जाने की आवश्चुकता नहीं होगी और इसके बॉटनिकल नेम की बात करें तो पल का जो बॉटनिकल नहीं है वह मैलस डॉमेश्टी का इसका बॉटनिकल में लिए में फीमिली है इसकी रोजेशी रोजेशी फैमिले से भी लगुं करता है उसके बाद जो इसका ओरिजन है वह है साउथ एश्ट अस्या साउथ वेस्टर्न एस्या मतलब दक्षिन पस्चिम एसिए इसका जो और एक सेंटर ओफ ओरिजन है 24-34, the ancestors of cultivated apple mela's silvestres, जो इसका इसकी जो पूरवज माने जाते हैं, वो माने जाते हैं, मेलस silvestres जो इस्पिसिस है, वो इसकी पूरवज इस्पिसिस माने जाते हैं, मेलस बखता इस कल्टीवेटेट as an orn इंडिया में यूज किया था है कॉमनली इस रूट रूट्री है एपल इस लारजेस्ट प्रडिसिंग कंट्री इंडिया वह सबसे यादा एपल का उत्पादन करने वाला देशे हमारे विश्व में पोशक विश्व में, कार्भोहेड पाइडरे था तेरधसमला, चार पतिश्ट में contentInsगर अपल इडिया जो भारत का सेथ का कटोरा कहा जाता है वो कहा जाता है हिमाचल प्रदेश को ही भारत का सेव का कहा जाता है इसको काफी ज़्यादा समय तक इस्टोर किया जा सकता है अन्ने फूट की तृण नाम है कि तरह इसकि क्लाइमेट टिंडिशन में टेंप्ट्रचर की बात कहा है,Thank you इसको तापमान का है तमुदर तल से 1500-700 मिटर उचाय तक इसकी खेती किया सकते हैं रेनफाल के बाद 100-130 इसको वार्षिक वर्सा किया हो शक्ता होती है चीलिंग रेक्वार्मेंट में इसको जो चीलिंग रेक्वार्मेंट चाहिए वो चाहिए एक हजार से 1500 घंटे एट और बिलो सेवन डेग्री सेल्सियस डिरिंग द विंटर जो ठंड के दिनों में इसको साट डेग्री है साट डेग्री से कम तापमान इसको चाहिए ताकि क्या है कि जब साट डेग्री से ज्यादा तापमान बढ़े तो यह आसाने से फ्लोवरिंग कर सके तो इसको जो स्वोईल टाइप चाहिए वो चाहिए स्लाइटली एसेटिक लोमे स्वोईल जिसका पीच पांच दस अमना अविए मरदा इसको चाहिए Bradis wasuela UK इसकी जो कमेरिशली प्रोफ कि मेथेड के वह है वह फृष रूइन एफ और असले और जो रूट स्वेश्टों के लिए जो प्रोफ कि मेथेड प्रॉइड या माॉंड लेरिंग प्लाइं प्लाइंट स penn chegar स्कूर सिस्टम वर्गाकर विदी से इसकी जो प्लांटिंग की जाती है प्लांटिंग की जाती है प्लांटिंग की बात करें तो जो इसकी प्लांटिंग प्लांटिंग की बात करें मीडियम हाइड इंसिटी की प्लांटिंग की बात करें मीडियम हाइड इंसिटी की बात करें दो मेटर इंटो वन मेटर इसकी हाइड एंच्री प्लांटिंग की जो इस्पेसिंग है वो रिक्वार्ड है Usually one in six और one in nine plants is use and pollinizer in self-unfruitful variety जो self-unfruitful variety से मतलब जिसमें जो self अपना pollination नहीं कर सकती उन variety के बीच में छे पे एक पोदा pollinizer variety का या नो पोदों पे एक पोदा pollinizer variety का लगाना चाहिए इससे क्या है कि अच्छा pollination हो सके है और जो हमें फदन है वो ज्यादा से ज्यादा प्राहप्त हो सके इंडिया 10-33 pollinizing are recommended for quality fruit production भारत में 11 से लगा कर 33% तक pollinizer tree लगाने की स्थला दी जाती है ताकि जो हमें अच्छा और quality fruit production हो सके मतलब 100 पे 11 पोदे या 33 पोदे ग्यारा से लगा और 33 पोदे हमें 100 पोदे पर लगाने की स्थला दी जाती है ताकि quality fruit production किया जा सके इंडिया फ्रूट्स वर्ड इन पास सीजन ग्रोथ जो एपल की जो ग्रोथ होती है वो जो पिछली जो ग्रोथ हुई है उस पे ओल्ड सीजन ग्रोथ पे इसकी flowering आती है और इसको इस पूर्ट कहा जाता है एंडिया रिक्वार्मेंट की जो प्रिटिकल प्रियेट है अप्रेल से अगर्स्त में इसको वाटर की ज्यादा आशकता होती है और इसको ही क्रिटिकल प्रियेट कहा जाता है वाटर का इसे कोशन कई बार एक्जामों में पूस्ट ली जाते हैं और अगर हमें आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें आके बात कर लेते हैं फ्लोवर कलर की तो इसका जो फ्लोवर कलर ह वह होता है वाइट टू पिंक इसका जिए फ्लोवर कलर हता है इसको इसको थ्लोवर कलर होता है वहाइट से पींग वाध्यको सभी तो सुगर और मिली के शीट अर प्रिजेंड़ इन इंपल फ्रूट जो मेली के सईड और सभी तल शूगर है वह इसके फल में पाये जाता है लुजिएकल डिस ओडर की बात के बात प्र रिटर पीट और कोर्क स्पोर्ट कास्ट वाइड केल्सियम डिशियंशिएश में disorder bitter pit और जो कोर्क स्पोर्ट होता है वो होता है calcium deficiency के कारण internal blowering of fruit and corking sport on the flesh caused by boron deficiency और जो जो flesh पे corking is a corking spot होता है वो boron deficiency के कारण होता है escape resistant is controlled by partial polygeny escape resistant इसमें control होता है वो होता है partially polygeny के गारा और fruit color is controlled by independent gene ABC और fruit color control होता है वो होता है थ्री इंडिपेंडेंट जीन ABC के गारा सीडार is fermented wine prepared by apple जो सीडार है वो बनाए जाती है एपल से जो एक फर्मेंटेट पेपदार्थ है इस्टोर इस तेंपरेचर की बात करें तो माइनस अर्ली fruit जो होता है ड्यूट्व पॉर पॉलिनेशन के गारा और पॉर पॉलिनेशन हुआ होगा तो जो फल है वो पहले ही जड़ जाती है एक होता है जून रोफ जून रोफ उड्यूट्स फ्रेस औरमए इंवोर्मेंटल केंडिशन जो अगर मॉस्ट्रेस अगर वो होता है तो जून रोफ होजाता है इसलिए जू इसकी कि अ क्रिटिकल्ल फ्रियेड है अप्रेल टू अगास्थ प्री हर्वेस्ट पूर्वेस्ट फूर्वेस्ट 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 Starlet Bala और Trial Suzy Escape-Resistant Variety की बात करें so Tima First Escape-Resistant Variety है Honey cryptocurrencies, Empire, Jona Gold Priscilla, Liberty, Forders, Serine और Surprise इसकी Escape-Resistant Variety है Flavor-Rcts Variety की बात करें तो Honey cards हैए वो इसकी Flavor-rich Variety है पिलिनाजर वेराइटी की बात की जाए तो golden delicious, red delicious और winter बनाना जो winter बनाना यह बार कई यह question कई बार पुछा जाता है कि winter बनाना की स्क्रोफ की वेराइटी है यह apple की pollinizing वेराइटी है इस्पूर टाइप वेराइटी, red chip, red spur delicious, golden spur delicious, low chilling वेराइटी जिसमें कम chilling requirement की ज्यादा आऊशकता नहीं होती वो है वेरेट, मिकल, ट्रोपिकल ब्यूटी, परलाइन ब्यूटी, टेटलोएट वेराइटी की बात करें होती है, बैल्डविन, मुस्तू और ब्रैमलाइस हाइबरेट वेराइटी की बात करें, वो सबसे पहले हैं, लाल अमरी जो क्रॉट से red delicious into अमरी का और अमरी और है वो लोंग storage life, जो storage life है वो काफी लोंग होती है, सुनारी अमरी गुनेट, golden delicious, अकबर अमरी into cox orange, पीपेन, ये tolerant to escape and powdery mildew है spread red delicious into अमरी 57, low incidence of powdery mildew, escape and sooty blotch next आता है, star king, star king delicious into अमरी 81, आपको लगया कि 81, 57 क्या है तो ये होती है उस variety की जो lines यूस की जाती है, कि उस variety की जो अलग-अलग lines है, उसका cross करके अगर कोई variety develop की याती है, तो उसके साथ उसके line की numbering भी की जाती है, बागी कई बार केवल आपको star king delicious से केवल अमरी दीखेग अप्शन में, ये टोल्डेंटू escape है, अमरी इस star king delicious into अमरी 84, अमरी इच बीचर्ड इंटू अमरी 15, चोबटिया फ्रिन से उस तो ये red delicious into early sunberry और चोबटिया अनवम ये भी red delicious into early sunberry का पोस है, रूटिश्टों की बात करें जाया, तिसका ज़े द्वार की रूटिश्टों के वो है M9 suitable for high density planting in flat and irrigation areas only, तेमे द्वार प्रूटिश्टों की बात करें जाया M4, M7, M106 और M24 suitable for high density planting resistant to apple fully afet, से मेरे वेगरस की बात करें M111 और M104, drought tolerant and resistant to apple fully afet, वेगरस की बात करें M25, Maltin 793, resistant to wooly afet and collar root q early fruiting, जो M25 है या भी जो UP की TGT एक्जाम हुई ती उसमें भी पूछा गया था कि जो वेगरस और रिष्टों के वह कौन सा है और option में था M27 भी था M9 भी था तो जो M25 पी वह वेगरस और रिष्टों का option अल्टाड और पूटिश्टों की बात करें तो M27 जो को से M13 into M9 का suitable for high density planting इंसेक्ट की बात कर लिजाएं तो इसमें आते हैं एप्टूली एकेट एरियो सोमा लेनी जेरम और एफिट कॉमी ब्लूसम थ्रिप्स थ्रिप्स त्रेवस और रेड स्पैडर मैट के नो पेनोया एक्रस उल्मी डिशिस की बात करें तो सबसे पहले आते हैं इसमें एक एप्टलिस के विनिटूरिया इंडी क्यूरिस जिसमे जो फ्रूट है उस पर बन जाते हैं और पाउडर मिल दो दोस पूरा लेकेट और ही चाहाँ वीडियो अच्छा लगाओ तो वाह लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद